Hello everyone, welcome to Liberation IAS, myself Bharti Gautam. और आज का हमारा टॉपिक है Stubble Burning एंड पूसा डिकम्पोजर्स। ये टॉपिक न्यूज़ में था क्योंकि अभी दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने अनाउंस किया है कि 11 अक्टूबर से दिल्ली में बायो ये पूसा डिकम्पोजर जो हैं, जो कि BIO-DECOMPOSER हैं, इन्हें स्प्रे करना स्टार्ट किया जाएगा टू प्रिवेंट Stubble Burning. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Stubble Burning क्या होती है। Stubble Burning हमारा जब हमारा वीट, वीट की फसल को सो करने से पहले जब पैडी की फसल काटी जाती है तो उसका जो क्रॉप रेजिड्यू रह जाता है और फील्ड्स उस क्रॉप रेजिड्यू को फार्मर्स जला देते हैं, जिसे कि Stubble Burning कहते हैं, to prepare the fields to sow the crop of रीस, वीट। वीट की क्रॉप को सो करने के लिए जब फील्ड्स तैयार किए जाते हैं तो जो पैडी की क्रॉप का क्रॉप रेजिड्यू रह जाता है उसे जो है फार्मर्स जला देते हैं अक्टूबर नवंबर में, क्योंकि अक्टूबर नवंबर में पैडी की क्रॉप को काटा जाता है और वीट की क्रॉप को बोया जाता है, सो किया जाता है। तो इस क्रॉप रेजिड्यू के जलाने के प्रोसेस को हम Stubble Burning बोलते हैं। तो Stubble Burning जो है इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं? सबसे पहले कि सबसे पहले इससे हमारा एयर पॉल्यूशन होता है, क्योंकि जब हमारे ये क्रॉप रेजिड्यू जलाया जाता है, जब हमारी पराली जलाई जाती है तो हमारे हार्मफुल गैसेज रिलीज़ होते हैं एटमॉस्फेयर में, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, हमारी nitrogen dioxide, methane, carbon monoxide and volatile organic compounds. और दूसरा ये है कि इससे जो है न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट्स लूज होते हैं सॉइल के, क्योंकि जब हीट जनरेट होती है Stubble Burning से तो वो हीट जो है अर्थ में पेनिट्रेट करती है, मतलब सॉइल में पेनिट्रेट करती है and it leads to the loss of moisture in soil. Soil में मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है। It it leads to the death of micro organisms. कुछ यूज़फुल जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारे होते हैं, जो हमारे क्रॉप्स के लिए यूज़फुल होते हैं, उन, उनका जो वो ख़त्म हो जाते हैं सॉइल में से, और सॉइल हमारी लेस फर्टाइल हो जाती है। As a result soil becomes less fertile. तो इसलिए जो है ये सब Stubble Burning के नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं। और, और जो है जब एयर पॉल्यूशन होता है, जब जो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इसमें ये जो प्रैक्टिस ज़्यादा फॉलो की जाती है। और दिल्ली जो है, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ये सबने घेरा हुआ है और बीच में दिल्ली आती है। अक्टूबर नवंबर में जब टेम्परेचर कोल्ड हो जाता है, जब टेम्परेचर, जब ठंडियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, तो जो कोल्ड एयर है, ये हमने सुना, ये आपने पढ़ा होगा कि हॉट एयर जो है राइज होती है और स्प्रेड होती है। हॉट एयर राइज होती है और वो जो है स्प्रेड होती है, क्योंकि ऊपर जो है एटमॉस्फेयर में प्रेशर कम होता है, प्रेशर कम होता है तो एयर स्प्रेड होती है। लेकिन जब एयर ठंडी होती है तो कोल्ड, कोल्ड एयर राइज नहीं कर पाती है। तो जो वो दिल्ली में जो पॉल्यूशन है वैसे ही बहुत ज़्यादा होता है because of vehicles, because of हमारा इंडस्ट्रीज़, हमारा पॉल्यूशन दिल्ली में पहले से ही ज़्यादा है। Stubble Burning से पॉल्यूशन और ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसी के साथ जो है हमारा महीना है अक्टूबर और नवंबर का, ठंडियों का शुरू होना नॉर्थ इंडिया में, और टेम्परेचर कम हो जाता है तो एयर कोल्ड होती है और कोल्ड एयर जो है वो राइज़ नहीं करती है। कोल्ड एयर राइज़ नहीं करती है तो हमारा पॉल्यूशन जो है सिटी में ब्लॉक होके रह जाता है।
सिटी में पॉल्यूशन ब्लॉक होकर रह जाता है। तो आपने दिल्ली देखा होगा न्यूज़ में, अक्टूबर नवंबर के महीने में दिल्ली जो है पूरा धुंधला हुआ रहता है, उसमें स्मोक स्मॉग जैसी कंडीशन, स्मॉग बन जाता है और फॉगी फॉगी सा एटमॉस्फेयर हो जाता है। हमारा ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होती हैं लोगों को, आँखों में जो है जलन होती है, उस उस हवा से आँखों में जलन होती है। पीपल को, लोगों को बहुत स्पेंड करना पड़ता है। अस्थमा के मरीजों को, जो हमारे ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स के जिन लोगों को है, हैं उनको बहुत सफ़र करना पड़ता है। अब हमारी जो है हमारा बर्निंग ऑफ क्रॉप जो है ये क्राइम है under section 188 of IPC, Indian Penal Code के सेक्शन 188 में and under Air Pollution Control Act of 1981, इसमें ये क्राइम है। और नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने tenth of October tenth of December 2015 को बैन कर दिया था Stubble Burning को राजस्थान, यूपी, हरियाणा एंड पंजाब में। इसमें बैन कर दिया था नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने Stubble Burning को tenth of October from tenth of October two thousand forty fifteen. अब जो है स्टबल, इतना सारा प्रॉब्लम होने के बाद भी फार्मर्स फिर भी Stubble Burning को क्यों ऑप्ट कर रहे हैं? क्योंकि दे हैव नो अल्टरनेटिव, उनके पास कोई भी अल्टरनेटिव नहीं है और उनके पास वो इल इक्विप्ड हैं, उनके पास कोई और मेथड नहीं है इसे जलाने के अलावा, क्योंकि अगर वो उसे डिकम्पोज करें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, अगर डिकम्पोज होने के लिए छोड़ें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और इतने में गेहूं बोने का समय चला जाएगा, तो मतलब टाइम जो है चला जाएगा वीट को सो करने का, क्योंकि वीट को सो करने के टाइम एक आइडियल टेम्परेचर चाहिए होता है 25 टू 30 डिग्री, तो वो टेम्परेचर चला जाएगा, ठंडी आ जाएंगी, वो वीट नहीं सो कर पाएंगे, अगली क्रॉप नहीं हो पाएगी। और अगर कोई नई टेक्नोलॉजी आती भी है तो हमारे इंडियन फार्मर्स के पास इतना पैसा नहीं है कि वो उस नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर पाएँ या फिर ख़रीद पाएँ। और, और इसके अलावा जो फार्मर्स हैं वो अब उनका खेत जल्दी से क्लियर हो जाता है, टाइम नहीं लगता, बस आग लगानी है, पैसा नहीं लग रहा। और ये जो है कुछ वीड्स को के जो हार्मफुल वीड्स और पेस्ट पेस्ट्स हैं उन्हें जला देती है, उस हीट से हार्मफुल वीड्स और पेस्ट भी मर जाते हैं। तो ये इसलिए फार्मर्स जो है ऑप्ट करते हैं Stubble Burning को, because they have दे मतलब all in all they do not have any alternative and money. अब हमारा पूसा डिकम्पोजर्स क्या होते हैं, ये हमारा सबसे पहले हम देखते हैं हमारे डिकम्पोजर्स क्या होते हैं। डिकम्पोजर्स हमारे ऑर्गेनिक, ये हमारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डिकम्पोज करते हैं, जो कि ब्रेक डाउन करते हैं ऑर्गेनिक मटेरियल को। Organisms that break down organic material are decomposers. तो ऑर्गेनिक मटेरियल में हमारा दोनों प्लांट और एनिमल ड्राइव्ड दोनों तरह का ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, डेड ऑर्गेनिजम्स और जो प्लांट रेजिड्यू है हमारा वो दोनों ऑर्गेनिक मटेरियल होता है। डिकम्पोजर्स मेनली जो है हमारे फंगी होते हैं और बैक्टीरिया होते हैं। अब इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो पूसा में है, पूसा रोड दिल्ली पे, उसने एक BIO-DECOMPOSER कैप्सूल तैयार किया है। ये कैप्सूल कैसे तैयार किया है, सात फंगी को मिला के एक BIO-DECOMPOSER कैप्सूल तैयार किया है और इस कैप्सूल में इस कैप्सूल इस ये कैप्सूल जो है एंजाइम प्रोड्यूस करता है और ये एंजाइम जो है पैडी जो हमारा पराली होती है उसे जल्दी डिकम्पोज कर देता है। Within twenty to twenty five days ये हमारी पराली को डिकम्पोज कर देता है। तो ये सात फंगी को मिला के ये कैप्सूल तैयार किया है which produces this some enzymes which which are useful in decomposing हमारा जो है स्टबल। और ये जो हमारी फंगी हैं ये थ्राइव करती हैं thirty two thirty two degree Celsius पे। ये हम इनका आइडियल टेम्परेचर है और इतना ही टेम्परेचर होता है हमारा नवंबर दिसंबर में नॉर्थ इंडिया में thirty two thirty two degree और ये ये इस फंगी का आइडियल टेम्परेचर है। तो ये इसलिए नॉर्थ इंडिया के लिए रिकमेंड किया जा रहा है ये ये जो पूसा डिकम्पोजर्स हैं। India Indian agriculture research institute ने इसे कॉमर्शियलाइज भी कर कॉमर्शियलाइज भी कर दिया है इस टेक्नोलॉजी को और लाइसेंस दे दिया है छः कंपनियों को कि ये ये कैप्सूल्स को बनाएं। ये कैप्सूल, चार कैप्सूल सिर्फ बीस रुपये में मिल रहे हैं which is very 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 cheap and which is very very cheap for farmers. बीस बीस रुपये में चार कैप्सूल्स मिल रहे हैं। तो हमारे दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने अनाउंस किया था कि दिल्ली जो है वो स्प्रे करना शुरू कर देगा इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर से दिस पूसा इन पूसा बायो डिकम्पोजर्स को टू प्रिवेंट Stubble Burning. इसमें दिल्ली को 20 लाख रुपए का खर्चा आ रहा है for 800 hectares of farm land, 20 lakh रुपए का खर्चा आ रहा है। और एक और फ़ायदा है इन बायो डिकम्पोजर्स का, it will increase improve the soils fertility. कैसे इम्प्रूव करेगी? क्योंकि डिकम्पोज होगा हमारा जो पराली है, जो हमारा क्रॉप रेजिड्यू है वो फील्ड में ही डिकम्पोज होगा। फील्ड में ही डिकम्पोज होगा तो वो एक ऑर्गेनिक मैन्योर की तरह काम करेगा। हमें फर्टिलाइजर्स कम यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी और it will increase the fertility in long run. So it is effective, efficient, cheaper, durable, eco friendly. तो ये सब कुछ सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है ये साथ। अब हमारा कैसे ये काम करेगा? सात स्ट्रेन है फंगी के, उनको चार कैप्सूल में पैक कर दिया है और उन चार कैप्सूल का कॉस्ट है हमारा बीस रुपये। अब हम हम ये काम कैसे करेगा, हम उसका प्रोसेस देखते हैं। सबसे पहले हम पच्चीस लीटर पानी लेंगे और उसमें डेढ़ सौ लीटर डेढ़ सौ ग्राम जो है हम उसमें गुड़ मिलाएंगे, jaggery. Mix twenty five litre of water with one fifty grams of jaggery और उसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद उसे ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद उसमें 50 ग्राम बेसन, that is gram flour, वो मिलाएंगे और चार टेबलेट्स मिलाएंगे। ये बीस रुपए की जो चार टेबलेट्स आ रही हैं, ये चार टेबलेट्स मिलाएंगे। इसके बाद इस मिक्सचर को ढक के छोड़ देंगे फर्मेंट होने के लिए तीन से चार दिन के लिए। फर्मेंट होने के बाद इसमें फंगी की ग्रोथ हो जाएगी बहुत ज़्यादा और उस फंगी की जो ग्रोथ हो जाएगी उसे मिक्सचर में फिर से मिला के इस पूरे मिक्सचर को 500 सौ एम एल पानी में मिलाएंगे। फंगी की ग्रोथ हो जाएगी फर्मेंट होने के बाद, फिर उस जो फंगी की ग्रोथ हो गई है उसको मिक्स करके मिक्सचर के अंदर फिर इस पूरे 25 लीटर मिक्सचर को 500 लीटर पानी में मिलाया जाएगा। और ये जो 500 लीटर पानी है, 525 लीटर पानी है, ये एक हेक्टेयर लैंड के लिए काफ़ी होगा। तो हमारा बीस रुपये और डेढ़ सौ ग्राम गुड़ और 50 ग्राम बेसन में हमारा एक हेक्टेयर खेत जो है इसकी जो पराली है उसे डिकम्पोज हो जाएगी।
अब ये मिक्सचर जो है कैसे काम करता है, ये जो हार्ड हमारी स्टबल है, जो हार्ड हमारी पराली होती है, उसे सॉफ्टन कर देता है और 20 से 25 दिन में उसे डिकम्पोज कर देता है। पर 20 से 25 दिन जो है बहुत बड़ा लंबा टाइम है फार्मर्स के लिए, क्योंकि फार्मर्स के पास पैडी की क्रॉप को काटने से और वीट की क्रॉप बोने में 10 से 15 दिन मैक्सिमम होते हैं और उसे उन्हें 10 से 15 दिन में फील्ड्स को तैयार करना होता है अपनी जो है वीट्स की फसल को बोने के लिए। तो ये बहुत लंबा टाइम है, तो फार्मर्स जो हैं might not opt for this this technology. पर इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बोल रहा है कि 20 से 25 दिन ये मैक्सिमम टाइम है। फार्मर्स जो हैं खेत को प्लो करना, खेत को जोतना जो है 10 से 15 दिन के बाद स्टार्ट कर सकते हैं। ये मैक्सिमम टाइम है 20 से 15 दिन। फार्मर्स 10 से 15 दिन बाद अपना खेत को प्लो करना शुरू कर सकते हैं। तो अब क्वेश्चन है, will farmer opt for this technology? क्योंकि फार्मर्स जो हैं, मैं एक एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड से बिलोंग करती हूँ, एग्रीकल्चरल फैमिली से बिलोंग करती हूँ और हरि मैं आई बिलोंग टू हरियाणा, और यहाँ पे मैं जब से बचपन से देखती आ रही हूँ कि पराली जलाई जाती है, तो एक बिहेवियर में आ गया है पराली जलाना। तो अब बिहेवियर बिहेवियरल चेंज के लिए गवर्नमेंट को जो है सब्सिडी मतलब पैसा, क्योंकि फार्मर के पास पैसा भी नहीं है, क्यों क्यों फार्मर जो है चार बीस रुपये का भी कैप्सूल ख़रीदेगा जब उसको एक तिल्ली लगा के और सारा स्टबल जो है जल जा रहा है। तो तो फार्मर्स को जो है सब्सिडी भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी for the behavioural change, which I think करनी ही पड़ेगी, और जो है एजुकेशन भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी कि भाई इससे फर्टिलिटी भी इंक्रीज़ होगी, पॉल्यूशन कम होगा। ये सब बिहेवियरल चेंज के लिए गवर्नमेंट को uh, जो है स्टेप्स लेने पड़ेंगे मेरे हिसाब से। और that's it for today. I hope कि आपको समझ में आया हो, मैंने सब कुछ कवर करने की कोशिश की है। Thank you very much.